परिचाय आपका मित्र आपको चनौती देता है कि क्या आप संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच को ग्यारा से तीस सकेंड से कम समय में भाग दे पाएंगे? क्या एक, दो, तीन, चार, पांच को ग्यारा से भाग देना और जांच करना संभव है? इसमें तीस सकेंड से अधिक समय लगेगा. क्या आप मन ही मन में उस्सुख हैं कि इस सवाल को हल करने का कोई दूसरा तरीका है? इस पाठ में हम भाग के नियम वा संख्याओं का गुड़न खंड करने के बारे में जानेंगे. इस पाठ के अंध में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. दो, तीन, पाँच, अस और ग्यारा से विभाजिता की जाच करने के नियम समझना, अभाजे संख्याओं को परिभाशित करना, अभाजे गुड़न खंड समझना. दो से विभाजिता. उसने देखा कि सभी में शेश फल शूने बशता है. अब उसने कुछ ऐसी संख्याओं ली जिनके अंत में दो, चार, छे, आठ या शूने नहीं है, और उन्हें दो से भाग दिया. उसने देखा कि ऐसी सभी संख्याओं में शूने के अतरिक्त कोई संख्या है. इसलिए उसने निश्कर्ष निकाला कि दो से वही संख्याओं विभाजे हैं, जिन संख्याओं में इकाई के स्थान पर दो, चार, छे, आठ या शूने है. तीन से विभाजेता तीन सो त्रेसट तीन से विभाजे है, चार सुतिहत्तर के अंत में भी तीन है. लेकिन जब इसे तीन से विभाजित किया जाता है, तो शेशफल दो बश्टा है. इसलिए चार सुतिहत्तर तीन से विभाजे नहीं है. इस तरह इसपश्ट है कि तीन से विभाजिता जाचने के लिए एकदम अलग नियम होगा यहाँ जानने के लिए कि संख्या तीन से विभाजिता है या नहीं उस संख्या के अंकों का योग करें उधारण के लिए 363 की तीन से विभाजिता जाचने के लिए हम तीन, छे और तीन का योग करते हैं। हमें योगफल बारा प्राप्थ होता है और बारा तीन से विभाजे संख्या है। अब चार, साथ, तीन के अंकों का योग करें। योगफल चौधा प्राप्थ हुआ जो की तीन से अविभाजे संख्या है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यदी संख्या के अंगों का योग तीन का गुनाज है तो वह संख्या तीन से विभाज़ है। अनुज को किसी संख्या की पांच से विभाज़ता की जाच करना बहات आसान लगता है। वो संख्याएं जिनके अंत में पांच या शून है, पांच से विभाच हैं। कोई भी वह संख्या जिसके अंत में शून है, वह दस का गुणच है। इसलिए वह दस से विभाच है। इसलिए कोई संख्या जिसके इकाई के स्थान पर शून है या पांच है, तो यह पांच से विभाच है। और कोई ऐसी संख्या जिसके इकाई के स्थान पर शून है, तो वह संख्या दस से विभाच है। ग्यारा से विभाजिता, मान लें कि संख्याएं 132, 1562, 2717 और 83,919 है, ये सभी संख्याएं ग्यारा से विभाजे हैं और इसे भाग की सीथी विथी द्वारा जाचा जा सकता है इकाई से शुरू करते हुए इन संख्याओं के विशमस्थानिक अंकों के योग पर विचार करें इसी प्रकार शेशंकों या समस्थानिक अंकों के योग पर विचार करें इन दोनों योगफलों के मत्धे अंतर ग्यात करें यह अंतर या तो शुन है या फिर ग्यारा है यह कोई संयोग नहीं है यह सामाने नियम है यदि किसी संख्या के विशमस्थानिक और समस्थानिक अंकों के योग का अंतर ग्यारा से विभाज है तो वह संख्या भी ग्यारा से विभाज होगी आभाज्य संख्याएं और भाज्य संख्याएं. संख्या एक को देखें. इसका केवल एक गुड़न खंड है. स्वैम एक. एक विशिष्ट संख्या है. संख्याओं दो, तीन, पाँच, साथ इत्यादी को देखें. वास्ताओं में इन संख्याओं के दो गुड़न खंड है. एक और संख्या स्वैम. वे संख्याओं जिनके केवल दो गुड़न खंड होते हैं, वे अभाज्य संख्याओं कहलाती हैं. कुछ और संख्याओं जैसे चार, छए, आठ इत्यादी के दो से अधिक गुड़न खंड होते हैं. जिन संख्याओं के दो से अधिक गुड़न खंड होते हैं, वे भाज्य संख्याओं कहलाती हैं. संख्या एक ना तो अभाज्य है और ना ही भाज्ये. दो सबसे छोटी अभाज्य संख्याओं है. यहाँ एक मात्र सम अभाज्य संख्याओं है. अन्य सभी अभाज्य संख्याओं विशम हैं. इरेटोस्थेनस की छन्नी आईए इरेटोस्थेनस कहलाने वाले ग्रीक गणी तग की विधी का इस्तिमाल करके एक से सौ तक की सभी अभाज संख्याएं ग्याद करें एक से सौ तक की सभी संख्याएं लिखें एक को काड़ दें क्योंकि एक अभाज संख्या नहीं है उसके बाद दो को छोड़ कर दो के सभी गुणजों पर क्रॉस लगाते हैं। अब आप देखेंगे कि पहली बिना क्रॉस की संखिया तीन है। तीन के उपर गोला बनाएं और तीन को छोड़ कर इसके सभी गुणजों को क्रॉस करें। अगली बिना क्रोस वाली संख्या पांच है. पांच के उपर गोला बनाएं और पांच को छोड़कर पांच के सभी गुर्जों पर क्रोस लगाएं. अगली बिना क्रोस वाली संख्या साथ है. साथ के उपर गोला बनाएं और साथ को छोड़कर साथ के सभी गुर्जों पर क्रोस लगाएं. इस तरह सभी बिना क्रोस वाली संख्याएं अभाज्य संख्याएं होंगी. एक को छोड़कर अन्य सभी क्रोस वाली संख्याएं भाज्य संख्याएं होंगी. अभाज्ये गुणनखंड जब हम किसी संख्या को इसके गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त करते हैं तो हम कहते हैं कि संख्या का गुणनखंड किया गया है इस तरह जब हम 24 को तीन गुणे आठ लिखते हैं तो हम कहेंगे कि संख्या का गुणनखंड किया गया है गुणनखंड आठ का आगे दो गुणे, दो गुणे, दो के रूप में गुणनखंड किया जा सकता है हम 24 को 2 गुणे 12 के रूप में भी लिख सकते हैं इसमें गुणनखंड 12 का आगे 2 गुणे 2 गुणे 3 के रूप में गुणनखंड किया जा सकता है इस तरह 24 को 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 3 के रूप में लिखा जा सकता है 24 को एक और विधी से 4 गुणे 6 के रूप में भी लिखा जा सकता है गुणनखंड 4 का आगे 2 गुणे 2 के रूप में गुणनखंड किया जा सकता है गुणनखंड 6 का आगे 2 गुणे 3 के रूप में गुणनखंड किया जा सकता है इस विधी से भी 24 को दो गुणे, दो गुणे, दो गुणे, तीन के रूप में लिखा जा सकता है इस तरह 24 का गुणनखंड करने पर हमें अंततहा दो गुणे, दो गुणे, दो गुणे, तीन ही प्राप्त होता है इस गुणनखंड में शामिल गुणनखंड दो और तीन दोनों अभाजे संख्याएं हैं किसी संख्या का इस प्रकार का गुणनखंड अभाजे गुणनखंड कहलाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्येप में दोहराएं जिन संख्याओं में इकाई के स्थान पर दो, चार, छै, आठ या शूने होता है वे दो से विभाजे होती हैं जिन संख्याओं में इकाई के स्थान पर पांच या शूने होता है वे संख्याएं पांच से विभाजे होती हैं, जिन संख्याओं में इकाई के स्थान पर शुन्य होता है, वे संख्याएं दस से विभाजे होती हैं, यदि किसी संख्या के अंकों का योग तीन से विभाजे है, तो वो संख्या भी तीन से विभाजे होगी, यदि किसी संख्या के विशमिस्थानिक और समस्थानिक अंकों के योग का अंतर ग्यारा से विभाजे है, तो वह संख्या भी ग्यारा से विभाजे होगी. दो गुडन खंडों वाली संख्याएं अभाजे संख्याएं कहलाती हैं. एक मात्र अभाजे समसंख्या है, अन्ने सभी अभाजे संख्याएं विशम हैं. किसी संख्या को इसके अभाजे गुडन खंडों में व्यक्त करना इसका अभाजे गुडन खंड कहलाता है.